दोस्तों दोपहर के एक बज के पंद्रह मिनट के आसपास हो गए हैं। आ, कल भी मैंने इसी टाइम पे वीडियो बनाई थी एंड Nifty में टारगेट आ गया है दोस्तों, ठीक है। जो लेवल इसने ट्रिगर किया था, नंबर का गेम है सारा, ठीक है। जो नंबर के बेस पे इसका अब टारगेट निकलता था वो निकलता था छब्बीस हज़ार एक सौ से लेके छब्बीस हज़ार एक सौ अस्सी के बीच में, ठीक है। आ, लगता तो है थोड़ा सा और ऊपर जा सकता है, पर भाई ये बहुत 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 ओवरबोट है, Nifty एक्सट्रीम ओवरबोट है, तो ये रिस्क नहीं लेना है, ठीक है, कि हम इसको पकड़ के बैठे हैं छब्बीस हज़ार। हाँ, ये एक बार को शॉर्ट किया जा सकता है इस नंबर के बीच में, ठीक है। वो भी भाई किसी का दिल करे तो कर लेना, नहीं तो कोई करने की जरूरत नहीं है। अब फर्दर अपसाइड याद रखिए टू सिक्स टू टू फाइव इस नंबर के ऊपर निकले तो ये आपका सपोर्ट डिक्लेयर हो जाएगा इस पूरे, मतलब आगे आने वाले दिन के लिए। ये नंबर नहीं ट्रिगर होना चाहिए। इस नंबर के ट्रिगर के बाद ऑन द सेम डे, जिस, जिस भी दिन, आज कल परसों, ये नंबर ट्रिगर होगा तो अब फिर उसके बाद फर्दर तेजी है, ठीक है, फर्दर तेजी। देखिए चार दिन हो गए हैं, मार्केट किस प्रकार से ऊपर आया ये देखिए, ठीक है। कहाँ था टू फाइव सेवन नाइन फोर, छब्बीस हज़ार एक सौ का हमने टारगेट लिया था, छब्बीस हज़ार एक सौ से लेके छब्बीस हज़ार एक सौ अस्सी के बीच का। एक भी दिन आपको ऐसी रैली नहीं दिखी होगी, ठीक है। तो इंट्राडे में नहीं बना पाएगा कोई, बहुत मुश्किल है मार्केट में इस प्रकार का। अब करेक्ट जैसे कोई देख ले, जैसे कल था मूव जब वीडियो बना रहे थे, दिखा चार्ट पे, तो ये पचास साठ पॉइंट आप ले सकते हैं एक दो बजे के बाद, ये तो उसके बाद ही गेम, गेम देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। अभी भी जैसे एक बज के पंद्रह मिनट हुए हैं, अगर टू सिक्स वन टू फाइव के ऊपर निकल जाता है, टू सिक्स वन टू फाइव ये नंबर, तो फिर आप और चालीस पचास पॉइंट आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। वो इंट्राडे बेसिस का ट्रेड है, हम तो नहीं, मैं क्लियर बता रहा हूँ, कोई पोजीशन नहीं है, Nifty बुक कर लिया है भाई, ठीक है। प्राइस एक्शन दिखेगा कुछ छब्बीस हज़ार एक सौ पचास, छब्बीस एक सौ अस्सी, तो टू सिक्स टू टू फाइव को लेके एक शॉर्ट का ट्रेड लेने का मन करेगा। अदरवाइज इस फिलहाल no position, no trading in Nifty, ठीक है। और ये भी कोई वो नहीं है, जैसे पच्चीस सेवन नाइन्टी फोर से जो छब्बीस हज़ार एक सौ का टारगेट आ गया है, ठीक है, ये जो तीन सौ पॉइंट के भाई ये पूरे तीन सौ पॉइंट कैप्चर नहीं हुए हैं, ठीक है, दो सौ के आसपास ही कैप्चर हुए हैं, यही सच्चाई है। और यही होता है, आपने बुक करना पड़ेगा, लेवल को छोड़ना पड़ेगा, मतलब ओ प्रॉफिट को छोड़ना पड़ेगा, कुछ नंबर आपको छोड़ने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे two five nine seventy, nine sixty के आसपास ही निकल गए हम, उसके बाद छब्बीस जीरो पच्चीस के ऊपर दोबारा घुसे, तो ये पचास साठ पॉइंट छोड़े हैं। वो सर पे कफन बांध के नहीं हो सकता कि छब्बीस एक सौ पे ही, जो टेररिस्ट वाली एक्टिविटी है, ठीक है, जितने मार सकेंगे मारेंगे और खुद भी मरेंगे, वो वाली एक्टिविटी नहीं करनी है भाई, उस प्रकार से ट्रेडिंग नहीं करनी है।
सीढ़ी दर सीढ़ी जिस प्रकार से दिख रहा है, तो फिलहाल अभी कुछ नहीं दिख रहा है, अभी कुछ नहीं दिख रहा है Nifty में इस पर्टिकुलर टाइम पे एक बज के पंद्रह मिनट पे, एक बज के बीस मिनट होने वाले, फिलहाल कुछ नहीं है, ठीक है। Banknifty पर आ जाते हैं। Banknifty एक बार Disclaimer को देख लो यार, ये बात भूल ना जाऊँ मैं भैया, ये बड़ा ज़रूरी है, ठीक है, ज़्यादा बोलता नहीं हूँ, बस पढ़ लीजिएगा यार। थोड़ा सा ना चौवन दो सौ के ऊपर इसने निकलना चाहिए। देखिए fifty four thousand two hundred कौन सा नंबर है, आज है थर्सडे, ठीक है, fifty four thousand two hundred is the number जो अब तक का इसका हाई था। यहाँ मैं इसको Nifty साइडवेज हो जाना चाहिए, इसने रैली करनी चाहिए, ये थोड़ा सा ना दिमाग खराब कर रहा है। ये देखिए ये है इसका रेजिस्टेंस जोन, अब यहाँ पे इसने पार भी किया इसको, ये तीन कैंडल जो बनी पंद्रह पंद्रह मिनट की टक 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 करके ऊपर भी गया, फिर ये नीचे की तरफ इसने सरेंडर कर दिया है। तो भाई ये थोड़ा सा इसमें अब डाउट हो रहा है, ठीक है, तो ये इस जोन में आ सकता है, ये वाला जो जोन है, तो be on buy side only above चौवन हज़ार दो सौ, ठीक है। अब वो चीज़ छोड़ दीजिए जो मैं अब तक डिस्कस कर रहा था आपसे कि तिरपन हज़ार नौ सौ सत्तर इसको सपोर्ट मान के चलिए, अबव this ये बुलिश है तेजी में ना भाई, अब ये चीज़ छोड़ दीजिए। अब ये जो नंबर है भाई इस, इसके ऊपर है, ठीक है, तो बाय कर लीजिए, नहीं तो जैसे ही इसके नीचे जाके पाँच दस मिनट टिक जाता है, दस पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज करने लग जाता है, भाई तेजी मत करिए, ठीक है, हट जाइए। चौवन दो सौ is the number, ठीक है। हाँ नीचे आ जाता है, वहाँ से क्या करना है, तो नीचे ये सपोर्ट रहेगा, देखिए पूरा जो लाइन है ये सपोर्ट की है, यहाँ पे है तिरपन नौ सौ सत्तर के आसपास और ये है तिरपन आठ सौ के आसपास, यहाँ कुछ दिखता है, ठीक है, इस प्रकार से कुछ, तो वो देखेंगे यहाँ पे क्या फॉर्मेशन बनती है वो देखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ से बाई बनता है नहीं बनता है, ठीक है, वो सब अलग चीज़ है। वीकली चार्ट पे बुलिश है अभी भी, पर पोजीशन किस प्रकार से बनानी है मैं वो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। उसके लिए चौवन हज़ार दो सौ के ऊपर रहना जरूरी है, नहीं तो ये नीचे आ जाएगा, यहाँ फिर इस प्रकार से कुछ टाइम वेस्ट करके फिर ये ऊपर की तरफ निकलेगा। तो don't trap in this, ठीक है, है ना, इसमें ट्रैप नहीं होना है। तो उसके लिए एक ही तरीका है, चौवन हज़ार दो सौ इसके ऊपर है भाई, बिंदास बी ऑन बाई साइड, बिंदास बी ऑन बाई साइड, ठीक है। इस नंबर के ऊपर क्लोजिंग भी आ जाती है ना चौवन हज़ार दो सौ के ऊपर, बढ़िया है, तेजी रहेगी फिर Banknifty में, दिखेंगे आपको चौवन हज़ार चार सौ पचास, चौवन हज़ार पाँच सौ चौवन, fifty four thousand triple five, then fifty four, fifty four लिखना है ना, क्या लिखे जा रहा हूँ मैं भी, fifty four thousand eight hundred, ये दिखेंगे आपको ये नंबर स्क्रीन पे, ठीक है। तो be on buy side only above ये जो है, इसको आवरली चार्ट पर रोक रहा है क्या, और आवरली चार्ट लगा के देखते हैं, आवरली चार्ट भी क्या क्लोजिंग इस कैंडल की 213, पता नहीं कहाँ जान फंसी हुई है। ठीक है, ये हाई कितना बना था उस दिन, एक मिनट, ये हाई क्या है, 228, कोई नहीं, चौवन दो सौ ही है यार, कोई दिक्कत नहीं है, 54,200 इसके ऊपर ही है। अदरवाइज ये जो, ये जो ये चल रहा है इसका थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है, आ सकता है, इसमें इसको वो नहीं कर रहा, बट ये इसके ऊपर रहेगा तो, तो फिर ये ऊपर की तरफ ही खींच दिया जाएगा। ठीक है, 54,200 इसको दिमाग में रखिएगा अगले 2 घंटे के लिए। इसके ऊपर है, बढ़िया है, क्लोजिंग इसके ऊपर आती है, आप एक तरीके से, अ, तेजी करके जा सकते हैं बैंक Nifty में। ठीक है, स्टॉक जो अच्छे लगते हैं दोस्तों, कल भी चर्चा की थी उसमें, उसने एक ने तो चलना शुरू कर दिया है हिंडाल्को। ठीक है, हिंडाल्को बढ़िया, ये देखिए 732 733 दिखा दिया है इसने, हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट था, कल आपके साथ एनालिसिस किया था, है ना। तो इसकी जर्नी जो है स्टार्ट हो चुकी है, प्रॉफिट के मज़े लीजिए। ठीक है, बुक करते रहिए। 720 715 के बीच में था, मौका मिला तो चलते रहिए। 732 735 के ऊपर क्लोज करेगा, 745 750 के टारगेट इसके ओपन है। हाँ, जो पेंडिंग है उसमें मेरे ख्याल में एनटीपीसी है, एनटीपीसी इज, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, एनटीपीसी बुलिश ही है। ठीक है, थोड़ा सा इधर उधर रह के ऊपर ही चला जाएगा। Charge till the time it is above 430, ठीक है, मोमेंटम इसका ऊपर की तरफ ही है, है ना। 430 के बाद क्या है, थोड़ा साइडवेज हो सकता है, फिर ये फॉर्मेशन बन सकती है, इस चीज़ पे ध्यान दीजिएगा। फिर ये नीचे की तरफ इस प्रकार से जाएगा, ठीक है, इस चीज़ पे इसका ब्रेकआउट, तो यहाँ पे क्या है थोड़ा टाइम लग सकता है। अगर ये 430 के नीचे सरक जाता है तो है पैटर्न बुलिश, बढ़िया, ठीक है, ये पूरे का इसका ब्रेकआउट दे के ऊपर चल रहा है, है ना, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। 430 के ऊपर तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें, एनटीपीसी बढ़िया है, अक्टूबर मंथ के लिए ठीक ठाक है ये स्टॉक। ठीक है, एक पावर ग्रिड था शायद, पावर ग्रिड, पावर ग्रिड भी थोड़ा सा नीचे की तरफ टाइम पास कर रहा है, बट इट इज़ बुलिश। ये मौके हैं, इनके अंदर पोजीशन जो है बना के रखिए आप। ठीक है, इस प्रकार से है, थोड़ा साइडवेज आज, तो जैसे ही इस प्रकार से चलेगा तो इसमें 365, 368, 372 ये नंबर आपको बहुत जल्द दिखने चाहिए ये वाली वेव के अंदर, ये वाली जो वेव, ठीक है। तो ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके रखिए, डोंट मिस पावर ग्रिड, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन जो है यहाँ ड्रॉ करके रखिए इस प्रकार से, तो जैसे ही इसको निकलेगी ऊपर की तरफ के लेवल दिखाएगी आपको। इसका भी ब्रेकआउट है, ठीक है, ये देखिए ये अपने ब्रेकआउट लेवल के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है, थ्री सिक्सटी के ऊपर। चलिए, उम्मीद है वीडियो आपको ठीक ठाक लगी होगी। बैंक Nifty पे ही मेरा फोकस है, बट कंडीशन इज़ 54,200। थोड़ा सा और ऊपर ले लीजिए, आपको लेना है तो थोड़ा और सेफ्टी के साथ 230 240, बट चौवन दो सौ के ऊपर सही है, ठीक है। चलिए, थैंक यू वेरी मच। चलेगा फिर ये, अगर 54,200 के ऊपर है फिर इसको जाना है, है ना। चलिए, थैंक यू।